levelling की मैं आपसे बात करूँ तो levelling क्या है कि कोई भी दो पॉइंट्स हो गए, उन दो पॉइंट्स के बीच का अगर अपन को डिफरेंस पता करना है तो उसके लिए अपन करते हैं levelling. Hello guys, I am Salman, welcome to my channel study with Salman. तो जो आज अपन टॉपिक पढ़ने वाले वो टॉपिक से अपना levelling. levelling की मैं आपसे बात करूँ कि levelling क्या होता है कि कोई भी दो पॉइंट्स है, उन दोनों पॉइंट्स के बीच का मुझे डिफरेंस पता करना है तो उसके लिए मैं करूँगा levelling. जैसे मान लो कोई सरफेस है, कोई रूरल सरफेस है, तो पहाड़ी टाइप इलाका है या कोई रूरल एरिया है, तो मान लो कि मुझे उसका लेवल करना है, तो लेवल करने के लिए क्या करूँगा, या तो मैं उस पार्ट्स को कट करके उस मटेरियल्स को फिल कर दूंगा तो उससे अपना लेवल हो जाएगा, या उस लेवल तक के मैं मटेरियल फिल कर दूंगा जो वॉल्यूम ऑफ वर्क हो रहा है, तो ये मेरा कहलाएगा levelling. फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपसे बात करूं कि अपन ने लीनियर मेजरमेंट पढ़ा था, तो लीनियर मेजरमेंट अपन क्या करते थे, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो सीधा सीधा मेजरमेंट कर रहे हैं तो वो अपना कहलाता है लीनियर मेजरमेंट। ठीक उसी तरीके से अपन वर्टिकल डायरेक्शन में इसमें जो अपना मेजरमेंट करते हैं अपन, तो वो अपना कहलाता है levelling. जैसे मैं uses and purpose of levelling की बात करूं कि levelling का क्या पर्पस है, क्या यूजेस है, तो जैसे सबसे पहले कोई डैम्स हो गया, कोई रिजर्वर हो गया, तो उसका मुझे कंटूर मैप बनाना है, तो कंटूर मैप बनाने के लिए मुझे levelling की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद कोई रोड्स हो गया, कोई रेलवे प्रोजेक्ट हो गया, कोई रोड प्रोजेक्ट हो गया, तो उसका अलाइनमेंट देखने के लिए मुझे levelling की ज़रूरत पड़ेगी। कोई पाइपलाइंस वगैरह हो गई, कोई कनल्स वगैरह हो गए, कोई रिजर्वर वगैरह, तो इन सब सारी चीज़ों के लिए मुझे levelling की ज़रूरत पड़ती है। अगर मैं आपसे बात करूँ कि क्या-क्या instrument यूज़ होते हैं levelling में, तो अपने जनरली दो टाइप्स के instrument यूज़ होते हैं। पहला होता है लेवल एंड दूसरा होता है स्टाफ। लेवल की बात करूँ मैं तो लेवल क्या है कि एक टाइप्स का instrument है जो जनरली अपना levelling करने के काम आता है। स्टाफ मतलब क्या कि आपकी जो स्केल होती है, है ना, एक टाइप्स की स्केल होती है जिससे अपन रीडिंग्स देखते हैं, तो ये आपकी कहलाती है स्टाफ। जैसे लेवल instrument की मैं आपसे बात करूँ तो डिफरेंट टाइप्स के लेवल instrument होते हैं। जो पहला आपका होता है वो होता है डम्पी लेवल, दूसरा जो आपका होता है वो होता है वाई लेवल, तीसरा जो आपका होता है रिवर्स लेवल एंड लास्ट आपका जो होता है वो ऑटो लेवल। तो ये आपके लेवल instrument होते हैं। डम्पी लेवल की मैं आपसे बात करूँ तो डम्पी लेवल क्या होता है कि जो इसमें टेलीस्कोप होता है ये फिक्स होता है और इसमें अपन लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में अपन इसमें इजीली मेजरमेंट नहीं कर पाते हैं। मैं आपसे बात करूं तो वाई लेवल क्या होता है कि इसमें वाई टाइप का एक सपोर्ट होता है, बट इसमें जो टेलीस्कोप होता है वो क्या करता है कि लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में इजीली रोटेट हो जाता है। बात करूँ रिवर्स लेवल की, तो रिवर्स लेवल क्या होता है कि जो अपना डम्पी लेवल हो गया और वाई लेवल हो गया, इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें जो टेलीस्कोप होता है वो फिक्स भी होता है एंड दूसरी बात इसके अंदर अपन क्या करते हैं कि लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में इजीली मेजरमेंट कर सकते हैं। आपको डिस्प्ले पे डायग्राम देख के इजीली समझ में आ रहा होगा कि जैसे मैं ऑटो लेवल की मैं आपसे बात करूँ तो ऑटो लेवल के अंदर क्या होता है कि करेक्शन सिस्टम होता है, इससे क्या करता है कि अपने अलाइनमेंट को ऑटो करेक्ट कर लेता है। तो ये डिफरेंट टाइप्स के अपने levelling के instrument होते हैं। उस फोर टाइप्स की स्टाफ होती है। पहले स्टाफ जो आपकी होती है टेलीस्कोप स्टाफ होती है, दूसरी जो आपकी होती है फोल्डिंग स्टाफ होती है, और तीसरी जो आपकी होती है वन लेंथ स्टाफ होती है, और चौथी जो आपकी होती है वो इन्वर्ट स्टाफ होती है। टेलीस्कोप स्टाफ की मैं आपसे बात करूं तो जिसकी लेंथ होती है वो फोर मीटर होती है, और जब इसको अपन फोल्ड करके रखते हैं तो इसकी लेंथ 1.5 मीटर की हो जाती है। फोल्डिंग स्टाफ की मैं आपसे बात करूं तो इसकी भी जो लेंथ होती है वो फोर मीटर की होती है, और ये जनरली वुडन की बनी हुई होती है। जब अपन इसको फोल्ड करके रखते हैं तो इसकी लेंथ जो होती है वो टू मीटर की हो जाती है। तो जो वन लेंथ स्टाफ होती है, ये जो स्टाफ होती है वो फोल्ड नहीं हो सकती, जो इसकी लेंथ होती है वो तीन मीटर की होती है। उसके बाद मैं आपसे बात करूँ इन्वर्ट स्टाफ की, तो जो इन्वर्ट स्टाफ होती है अपन क्या करते हैं कि प्रॉपर प्रिकॉशन के साथ जो levelling कर रहे हैं उसमें इस स्टाफ का यूज़ किया जाता है। ये लीवर, जो स्टाफ होती है ये प्रॉपर प्रिकॉशन levelling के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टाफ होती है। जैसे मैं आपसे बात करूँ कौन कौन सी टर्म्स यूज़ होती है levelling की, तो जो levelling में जो टर्म्स यूज़ होती है, सबसे पहली टर्म जो अपनी होती है वो होती है लेवल सरफेस। लेवल सरफेस अपन उस सरफेस को कहेंगे जो अर्थ सरफेस के पैरेलल होती है, ये आपकी कहलाती है लेवल सरफेस। दूसरी इंपॉर्टेंट टर्म्स की मैं आपसे बात करूं लेवल लाइन की, तो लेवल लाइन क्या है आपकी, जो लेवल सरफेस में होती है उस लाइन को अपन बोलते हैं लेवल लाइन। डेटम्स की मैं आपसे बात करूं तो जो अर्थ सरफेस होता है, अर्थ सरफेस पर जो आ, सारे ऑब्जेक्ट होते हैं उनका जो एलिवेशन अपन मेजरमेंट करते हैं उस पॉइंट को अपन बोलते हैं डेटम्स। जैसे मैं बात करूं इंडिया के डेटम्स पॉइंट की, तो जो इंडिया का डेटम पॉइंट था जो वो पहले था कराची, अब अब इंडिया का जो डेटम्स पॉइंट है वो है मुंबई, क्योंकि जो कराची था वो पहले इंडिया का ही हिस्सा था। अब जैसे डेटम्स पॉइंट क्या होता है, तो मैं बात करूँ समुद्री सतह से इंदौर की ऊंचाई या समुद्री सतह से भोपाल की ऊंचाई, तो ये अपना कहलाता है डेटम्स पॉइंट। रिड्यूस लेवल की मैं आपसे बात करूं कि रिड्यूस लेवल आपका क्या होता है, तो रिड्यूस लेवल जो आपका होता है डेटम से किसी भी पॉइंट की समुद्री सतह से ऊंचाई, उसको अपन बोलते हैं रिड्यूस लेवल, अपना R L. Next important terms की मैं आपसे बात करूं तो लाइन ऑफ कॉलिमिनेशन है ना। लाइन ऑफ कॉलिमिनेशन क्या होता है कि आपकी जो आई पीसेस से ऑब्जेक्ट तक की जो इमेजनरी लाइन होती है उस लाइन को अपन बोलते हैं line of collimation. Axis of telescope की मैं आपसे बात करूं कि एक्सिस ऑफ टेलीस्कोप क्या होता है, तो एक्सिस ऑफ टेलीस्कोप की अगर अपन बात करें तो जो आपका आई पीसेस होता है और आपका जो ऑब्जेक्ट होता है उसके क्रॉसर के बीच से जो निकली हुई इमेजनरी लाइन होती है उसको अपन बोलते हैं एक्सिस ऑफ टेलीस्कोप। बाद में आपसे बात करूं बेंचमार्क की कि बेंचमार्क क्या होता है। देखो बेंचमार्क की मैं आपसे बात करूं तो सिंपल सी वे में कि कोई भी ऐसा पॉइंट जिसकी रेफरेंस से अपन कोई भी लेवल अप कर रहे हैं या लेवल डाउन कर रहे हैं, या किसी भी पॉइंट के रेफरेंस से अपन किसी भी सरफेस को लेवल कर रहे हैं, तो उस पॉइंट को अपन बोलते हैं बेंचमार्क।
जैसे बेंचमार्क की मैं टेक्निकल टर्म्स में बात करूँ तो डेटम्स को मानकर फिक्स किया गया कोई भी सरफेस पर वो पॉइंट जिसकी रेफरेंस से अपन कोई लेवल लेते हैं, वो अपना कहलाता है बेंचमार्क। डिफरेंट टाइप्स के बेंचमार्क होते हैं। जैसे फर्स्ट मैं आपसे बात करूँ तो जीटीएस बेंचमार्क हो गया, उसके बाद परमानेंट बेंचमार्क हो गया, फिर उसके बाद टेम्प्रेरी बेंचमार्क हो गया एंड उसके बाद आर्बिटरी बेंचमार्क हो गया। सबसे पहले जीटीएस बेंचमार्क की बात करूँ तो जीटीएस बेंचमार्क क्या होता है कि हर 100 मीटर की डिस्टेंस पर गवर्नमेंट ने एक बेंचमार्क प्रोवाइड किया है पूरे इंडिया के अंदर हर 100 किलोमीटर की डिस्टेंस पर, और वो जो बेंचमार्क अपना कहलाता है वो अपना जीटीएस बेंचमार्क कहलाता है। जैसे परमानेंट बेंचमार्क की मैं आपसे बात करूँ तो परमानेंट बेंचमार्क आपका क्या होता है कि जीटीएस बेंचमार्क के रेफरेंस से माना गया कोई पॉइंट, उस पॉइंट को अपन बोलते हैं परमानेंट बेंचमार्क। अब परमानेंट बेंचमार्क जनरली जैसे अपन रेलवे ट्रैक बना रहे हैं या रेलवे प्लेटफॉर्म बना रहे हैं या रेलवे लाइन डाल रहे हैं या कोई भी रोड वगैरह डिज़ाइन कर रहे हैं, तो इसमें अपन जनरली परमानेंट बेंचमार्क का यूज़ करते हैं। उसके बाद मैं आपसे बात करूँ टेम्प्रेरी बेंचमार्क की, तो जैसे किसी भी प्रोजेक्ट पर अपन काम करने से पहले वहाँ पर जो अपन बेंचमार्क बनाएंगे या काम ख़त्म करने के बाद जो बेंचमार्क अपन वहाँ बनाते हैं उस बेंचमार्क को अपन बोलते हैं टेम्प्रेरी बेंचमार्क। उसके बाद आर्बिटरी बेंचमार्क की बात करूं तो आर्बिटरी बेंचमार्क क्या होता है अपना कि जैसे कोई भी नॉर्मल अपन टेन से पंद्रह डेज या कोई ना नॉर्मल प्रोजेक्ट है जिस प्रोजेक्ट पर अपन वर्क कर रहे हैं, तो उस प्रोजेक्ट पर अपन जो शॉर्ट डिस्टेंस के लिए जो बेंचमार्क यूज़ करते हैं उस बेंचमार्क को अपन बोलते हैं आर्बिटरी बेंचमार्क। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे आर्बिटरी बेंचमार्क का मैं आपसे बात करूं, जैसे कोई भी दो पॉइंट है, उन दो पॉइंट के बीच का मुझे डिफरेंस पता करना है या डिफरेंस पता लगाना है, तो उस टाइप्स के बेंचमार्क को मैं बोलूँगा आर्बिटरी बेंचमार्क। अब जैसे इसमें अपन आ, जो ऑटो लेवल हो गया अपना या डम्पी लेवल या जो भी लेवल instrument होता है उससे अपन जो levelling करते हैं तो उसमें कुछ इंपॉर्टेंट जैसे टर्म्स का यूज़ होता है, कुछ साइड में यूज़ हो, कुछ साइड्स का यूज़ होता है इसके अंदर। जैसे अपन बात करें अपना बी एस बैक साइड हो गई, इंटरमीडिएट साइड हो गई, फोर्थ साइड हो गई। बैक साइड की मैं आपसे बात करूं तो क्या होता है कि बैक साइड जो अपनी होती है, जिस पॉइंट से अपन रीडिंग लेना स्टार्ट कर रहे हैं वो अपना पॉइंट कहलाता है बैक साइड। उसके बाद मैं आपसे बात करूँ फोर साइड की, तो फोर साइड क्या होता है कि जहाँ अपन रीडिंग लेना ख़त्म करते हैं, जो अपना लास्ट पॉइंट होता है उस पॉइंट को अपन बोलते हैं फोर साइड। और इंटरमीडिएट साइड क्या होता है अपना बैक साइड और फोर साइड के बीच का जो डिफरेंस होता है उस पॉइंट को अपन बोलते हैं इंटरमीडिएट साइड। उसके बाद नेक्स्ट टर्म्स की मैं आपसे बात करूं तो चेंज पॉइंट। चेंज पॉइंट अपन उस पॉइंट को बोलते हैं कि जहां पर अपना instrument एक जगह से अपन दूसरी जगह पर शिफ्ट कर रहे हैं, उस पॉइंट को अपन बोलते हैं change point. Height of instrument की मैं आपसे बात करूं तो हाइट ऑफ instrument आपका क्या होता है कि जो टेम्पररी एडजस्टमेंट करने के बाद जो आपका instrument होता है वो एक स्टेशन पे सेट हो जाता है। सेट होने के बाद क्या होता है कि जो लाइन ऑफ कॉलिमिनेशन होती है और जो हाइट ऑफ instrument होता है उसके बीच का जो डिफरेंस होता है उसी को अपन बोलते हैं हाइट ऑफ instrument.
जैसे मैं आपसे बात करूँ मेथड्स ऑफ levelling की, तो दो टाइप्स की आपकी मेथड्स होती है। पहली जो आपकी होती है वो हाइट ऑफ instrument मेथड हो गई, और जो दूसरी होती है आपकी राइज एंड फॉल मेथड होती है। जो हाइट ऑफ instrument की बात मेथड्स की मैं आपसे बात करूँ तो ये ईजी मेथड्स होती है, ठीक है, और राइज एंड फॉल मेथड आपकी हार्ड होती है। जो आपकी राइज एंड फॉल मेथड्स होती है इसमें क्या होता है कि आपको टाइम्स कम लगता है और हाइट ऑफ instrument में आपका टाइम ज़्यादा लगता है। और जो राइज आपकी हाइट ऑफ instrument मेथड जो आपकी होती है वो ईजिली वर्केबल होती है, and rise and fall method जो होती है वो ईजिली वर्केबल नहीं होती है। तो जो अपन आगे अभी इस बेस पे अपन जब न्यूमेरिकल्स करेंगे तो इसमें अपन वो डिटेल से पढ़ेंगे। Thank you for watching.